नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो हम सॉल्व करने वाले हैं mcomentrance टेस्ट जो कंडक्ट करवाया गया था 21 जून 2023 को हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के द्वारा। इसमें कुल आपके पास 100 क्वेश्चन थे, एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का था, नेगेटिव मार्किंग नहीं थी इसमें, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले, आंसर की बताने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी दबा लें ताकि मेरी हर एक अपडेट आपके पास टाइम टू टाइम पहुंचे। किसी को कुछ क्वेरी रहती है या कुछ पीडीएफ की ज़रूरत है आप कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर वन की आपकी बात की है तो इसमें पहला प्रश्न पूछा गया था कि डैश के मामले मामले में प्रस्ताव खत्म हो सकता है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक का सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, यानी ए बी सी तीनों आपके पास करेक्ट है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो, आत्महत्या करने की धमकी डैश होती है। आत्महत्या करने की जो धमकी आपके पास क्या कहलाती है? जबरदस्ती। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन, जब एक अनुबंध टूटे आता है तो पीड़ित पक्ष के पास क्या उपचार उपलब्ध होता है? क्वेश्चन नंबर तीन का सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ए बी सी तीनों ऑप्शन आपके पास उपलब्ध रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार, जहां दोनों पक्षों में तथ्यों की बात के रूप में एक गलती के तहत समझौता हो गया हो, जो समझौते के लिए आवश्यक है उस समझौते को डैश कहते हैं, उसे कहते हैं शून्य, ठीक है, शून्य समझौता कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पाँच, अनुबंध आपसी समझौते के तहत डैश के माध्यम से समाप्त हो जाता है। दोस्तों आपके पास जो नोवेशन है यानी कि नवीनता, इसके माध्यम से आपके पास क्या होता है कि अनुबंध आपसी समझौते समाप्त हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छः, डैश समय की अवधि में स्वीकृति के लिए एक खुला प्रस्ताव है। तो दोस्तों जो आपके पास स्टैंडिंग ऑफर है यानी कि स्थायी प्रस्ताव, वो समय की अवधि में स्वीकृति के लिए एक खुला प्रस्ताव माना जाता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात, क्षतिपूर्ति के अनुबंध को डैश कहा जा सकता है। दोस्तों क्षतिपूर्ति के अनुबंध को मुख्यतः कहा जाता है आपके पास आकस्मिक संविदा, यानी ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है, यानी कि कॉन्टिजेंट कॉन्ट्रैक्ट इसको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ, जब शेयर प्रीमियम पर जारी किए जाते हैं तो प्रीमियम की राशि डैश में जमा की जाएगी। दोस्तों ये जमा राशि की जाएगी आपके प्रतिभूति प्रीमियम खाते में, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर है क्वेश्चन नंबर आठ का। अगला question, question number nine, profit and loss statement is also known as. लाभ और हानि विवरण को मुख्यतः जाना जाता है आपके आय के विवरण के नाम से, यानी कि स्टेटमेंट ऑफ इनकम के नाम से जानी जाती है। यानी आपके पास जो टोटल इनकम होती है, ठीक है, बस आपकी संबंधित मानी जाती है लाभ और हानि से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस, शेयर आवेदन खाता एक डैश है। Share application account is a dash. तो दोस्तों आपके पास जो शेयर आवेदन खाता है ये आपके पास पर्सनल अकाउंट होता है, यानी ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह, जब शेयरों को जब्त कर लिया जाता है तो शेयर पूंजी खाते को डैश से डेबिट किया जाता है। दोस्तों इसमें डेबिट किया जाता है आपके शेयरों के कॉल ऑफ मूल्यों से, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बारह, वित्तीय विवरणों के तुलनात्मक विश्लेषण में उपयोग की जाने वाली कौन सी विधि है? जिसमें हम कहते हैं जिस विधि का उपयोग किया जाता है वह आपके पास वरीयता विश्लेषण विधि, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर आपके पास सी सही रहने वाला है क्वेश्चन नंबर बारह का, ठीक है, यानी कि प्रेफरेंस इसका सही उत्तर है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेरह, जिन ऋण पत्रों को कंपनी की रजिस्टर में दर्ज नहीं किया जाता है उन्हें मुख्यतः किस नाम से जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर तेरह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, जिन ऋण पत्रों को कंपनी के रजिस्टर में दर्ज नहीं किया जाता है, एंटर नहीं किया जाता है, उनको मुख्यतः जाना जाता है आपके पास बियरर ऋण पत्र के नाम से, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह, जब ऋण पत्र छूट पर जारी किए जाते हैं तथा प्रीमियम पर प्रतिदेय होते हैं तो जारी करते समय निम्नलिखित में से किस खाते से डेबिट किया जाता है? क्वेश्चन नंबर चौदह का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि डिबेंचर खाते के जारी करने पर हानि से इसको डेबिट किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ऊपरी लागत डैश का योग है, overhead cost is total of dash. Question number पंद्रह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सभी अप्रत्यक्ष लागतों का। आपके पास जो ओवरहेड कॉस्ट होती है, ठीक है, वह आपके पास सम माना जाता है किसका, ऑल इनडायरेक्ट कॉस्ट का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, आरोपित लागत क्या कहलाती है, यानी कि imported cost is a dash. सोलह का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ये आपके पास अनुमानित लागत कहलाती है, ठीक है। आरोपित लागत एक, एक प्रकार की क्या है, अनुमानित लागत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सतारह, अप्रत्यक्ष सामग्री स्क्रैप को डैश के साथ समायोजित किया जाता है। तो दोस्तों अप्रत्यक्ष सामग्री स्क्रैप को, सॉरी, अप्रत्यक्ष सामग्री स्क्रैप को डैश के साथ समायोजित किया जाता है, तो वह है आपके पास ऑप्शन नंबर बी, यानी कि फैक्ट्री लागत। फैक्ट्री लागत के साथ आपके पास समायोजित किया जाता है अप्रत्यक्ष सामग्री स्क्रैप को, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठारह, अधिसमय समय है, ठीक है, डैश। अठारह का सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन नंबर ए, अधिसमय जो समय है वास्तविक घंटे सामान्य समय से अधिक होना, ठीक है, कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उन्नीस, श्रम आवर्त का क्या अर्थ होता है? श्रम आवर्त का मुख्यतः आपके पास अर्थ होता है निर्दिष्ट अवधि के दौरान श्रम बल की संरचना में परिवर्तन की दर, ठीक है।
That is called labour turnover. Next question number twenty, वह लागत जो व्यावसायिक इकाई के बंद होने पर भी खर्च की जाती है उसे क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर बीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, एक ऐसी लागत जो व्यावसायिक इकाई के बंद होने पर भी खर्च की जाती है उसे कहते हैं समाप्ति लागत, यानी कि शटडाउन कॉस्ट। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, सामग्री की मांग डैश के लिए होती है। दोस्तों आपका जो मटेरियल है उसकी जो डिमांड होती है वो डैश के लिए होती है। किसके लिए होती है? वह आपकी होती है दुकानों से सामग्री की आपूर्ति करने के लिए, ठीक है, यानी कि supply of material from stores. Next question number twenty two, dash निर्देशों का एक सेट है जो कंप्यूटर द्वारा निष्पादित किए जाने पर विशिष्ट असाइनमेंट करने के लिए तैयार किया जाता है। क्वेश्चन नंबर बाईस का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि प्रोग्राम इसका सही उत्तर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेईस, एम एस एक्सेल में कॉलम को डैश के रूप में नामांकित किया जाता है। ये आपके पास कंप्यूटर का क्वेश्चन है, ठीक है। या आपने ख्याल रखना है कि एम आपके पास जो एम कॉम का एंट्रेंस टेस्ट होता है इसमें आपके पास कंप्यूटर के क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे, ठीक है। कुछ एक आपके पास इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं और न्यूमेरिकल भी, ठीक है। तो एक्सेल की बात करें तो एक्सेल में कॉलम को डैश के रूप में नामांकित किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तेईस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर यानी कि ए बी सी के रूप में, ठीक है। कॉलम को ए बी सी के रूप में और जबकि आपके पास रो है उसको वन टू थ्री के रूप में बताया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, कंप्यूटर के जनक किसे माना जाता है? Who is the father of computers? Computer के फादर माना जाता है चार्ल्स बेबेज को। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है चौबीस का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का सही नाम है? तो कंप्यूटर की जो फुल फॉर्म आपके पास क्या रहती है देख लो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी है, यानी कि commonly operated machines used in technical and educational research, सही फुल फॉर्म है इसके ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, किसी पृष्ठ पर छपाई क्षेत्र के बाहर के रिक्त स्थान को क्या कहते हैं? What is the blank space called outside the printing area on a page? Twenty six का सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, इसे कहा जाता है मार्जिन्स, ठीक है। किसी दो पेजों के बीच के पेज, आपके पास जो दो पेज होते हैं, ठीक है, उनके बीच के जो गैप को मुख्यतः आपके कहा जाता है मार्जिन, ठीक है। आपके पास यहाँ पे ये मार्जिन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, रिज्यूम बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन से सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों रिज्यूम बनाने के लिए जिस सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है वह आपके पास एम एस वर्ड, यानी आपने किसी कंपनी के लिए आवेदन करना है या किसी, किसी भी आपने नौकरी के लिए आवेदन करना है, ठीक है, प्राइवेट नौकरी के लिए, ठीक है, तो आप एक रिज्यूम मुख्यतः बना सकते हैं आपके पास एम एस वर्ड के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, इनमें से कौन सी मेमोरी नॉन वॉलेटाइल है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आपके पास जो रोम है ये आपके पास रीड ओनली मेमोरी जो है आपके एक नॉन वॉलेटाइल मेमोरी है, याद रखना है, ठीक है, जबकि रैम वॉलेटाइल मेमोरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, कृषि आय के अलावा अन्य आय पर कर लगाने के लिए केंद्र सरकार को भारत के संविधान की अनुसूची, ठीक है, सात की संघ सूची की प्रविष्टि देश द्वारा अधिकार दिया गया है। अनुच्छेद जिसमें आपके इसका वर्णन किया गया है तो ट्वेंटी नाइन का सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बयासी, ठीक है। अनुसूची सातवीं की संघ सूची की प्रविष्टि बयासी द्वारा ये अधिकार दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीस, गृह संपत्ति से आय शीर्षक के अंतर्गत वसूली का आधार है डैश। क्वेश्चन नंबर तीस का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वार्षिक मूल्य, यानी कि आपके पास एनुअल जो वैल्यू है वह गृह संपत्ति से आय शीर्षक के अंतर्गत वसूली का अधिकार आधार होता है आपके पास, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, निम्नलिखित में से कौन सी आयकर अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के तहत कृषि आय है? इकतीस का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कृषि उपज के रूप में साहूकार द्वारा जो प्राप्त ब्याज है, ठीक है, वे आपके पास कृषि आय है। इसका वर्णन आपके पास अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, आयकर की धारा अस्सी जी जी सी डैश है। Section eighty G G C of income tax is dash. Thirty two का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि किसी व्यक्ति के द्वारा राजनीतिक दलों को किए गए अंशदान के संबंध में जो छूट दी जाती है उसे कहते हैं धारा अस्सी जी जी सी। ऑप्शन नंबर आपके पास सही उत्तर है थर्टी टू का ए, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, thirty three का सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि केवल निवास। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा प्रबंधन लेखांकन का पूर्वानुमान उपकरण नहीं है? Which of the following is not a productive tool of management accounting? Thirty four का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आपके पास जो बैलेंस्ड स्कोर कार्ड है, संतुलित स्कोर कार्ड, वे आपके पास प्रबंधन लेखांकन का पूर्वानुमान उपकरण नहीं माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, पिछले कार्यों की दक्षता तथा प्रभावशीलता को मापने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसे मुख्यतः आपके जाना जाता है प्रदर्शन मापन के नाम से, यानी कि परफॉर्मेंस मेजरमेंट के नाम से। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर पैंतीस का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन से या कौन सा वित्तीय प्रदर्शन के उपाय के उपकरण हैं? थर्टी सिक्स का सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उपयोग सभी आर ओ आई, ईवा और अपशिष्ट आय तीनों के तीनों वित्तीय प्रदर्शन के उपाय के उपकरण माने जाते हैं, ठीक है। Next question number thirty seven, S C V A stands for, S C V A का अर्थ क्या है, पूरा रूप क्या है, ठीक है, इसे क्या कहते हैं? तो आपके पास जो एस सी वी ए है इसे मुख्यतः आपके जाना जाता है सामाजिक लागत लाभ विश्लेषण के नाम से, यानी कि सोशल कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस के नाम से। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 38,
वास्तविक बिक्री तथा लाभ अलाभ बिक्री के बीच का अंतर क्या कहलाता है? A difference between actual sales and break even sales is called dash. 38 का right answer option number C, ये कहलाता है आपके पास मार्जिन ऑफ सेफ्टी, यानी कि सुरक्षा का मार्जिन कहलाता है आपके पास, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39, पूंजी बजटिंग में निम्नलिखित में से कौन सी गैर छूट पद्धति है?
क्वेश्चन नंबर 39 का right answer option number D, प्रतिफल की लेखादार, यानी कि अकाउंटिंग रेट ऑफ
रिटर्न आपके पास इसका सही उत्तर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40, at break even point contribution will be equal to dash, यानी कि लाभ अलाभ स्थिति पर योगदान डैश के बराबर होगा, तो ये बराबर हो आपके पास लाभ के, ठीक है। ऑप्शन नंबर सॉरी इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी है, यानी कि इनमें से कोई इसका सही आंसर नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 41, EDII को विकसित किया गया था, तो इसको विकसित किया गया था मुख्यतः आपके पास अखिल भारतीय वित्तीय संस्थानों के द्वारा, यानी कि ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है 41 का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42, उद्यमशील संस्कृति तथा विकास उन्मुखीकरण में निम्नलिखित में से किसको छोड़कर सभी शामिल किए जाते हैं? 42 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, यानी कि विचार सृजन के लिए कर्मचारियों को किया जाता है।
प्रोत्साहन देना इसमें शामिल
क्वेश्चन नंबर 43, औद्योगिक तथा उद्यमशीलता के चौतरफा डैश वृद्धि प्राप्त करने के लिए उद्यमशीलता विकास महत्वपूर्ण माना जाता है। 43 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लाभ में वृद्धि लाभकारी माना जाता है, ठीक है।
के लिए इसको
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44, आपके पास एक स्टेटमेंट दी गई है, आपने बताना है कि स्टेटमेंट को देने वाले जो व्यक्ति
थे उनका नाम क्या था। स्टेटमेंट क्या थी देख लो।
मैं वास्तव में विश्वास करता हूं कि उद्यमिता असफलता का सामना करने तथा असफलता के बाद सफल होने के लिए है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट देने वाले जो व्यक्ति थे उनका नाम था Kiran Mazumdar Shaw.
Option number A सही उत्तर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45, एंजल्स आमतौर पर किस प्रकार का वित्त पोषण प्रदान करता है? क्वेश्चन नंबर 45 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी एक्टिविटी, ठीक है, सॉरी इक्विटी, ठीक है, इक्विटी आपके पास इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46, निम्नलिखित में से किस अनुबंध पर प्रस्तावित कंपनी की ओर से तीसरे पक्ष के साथ प्रवर्तकों द्वारा हस्ताक्षर किए जाते हैं? तो ये हस्ताक्षर किए जाते हैं मुख्यतः आपके अस्थायी अनुबंधन यानी कि प्रोविजनल कॉन्ट्रैक्ट के माध्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 47, निम्नलिखित में से किस सहकारी समिति की स्थापना छोटे उत्पादकों को उनके उत्पाद बेचने में मदद करने के लिए की गई थी?
सैंतालीस का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि विपणन सहकारी समिति के द्वारा आपके पास हेल्प की गई थी, ठीक है, यानी कि जो मार्केटिंग कोऑपरेटिव सोसाइटी है उनके द्वारा हेल्प की गई थी, किसकी, सहकारी समिति की स्थापना के लिए, ठीक है। Next question number forty eight, question number forty eight का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एकल स्वामित्व, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49, एक साझ, साझेदार जिसका फल से संबंध आम जनता के लिए अज्ञात होता है वह क्या कहलाता है? क्वेश्चन नंबर उनचास का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, वह कहलाता है आपके पास नॉमिनल पार्टनर, यानी कि नाम
मात्र साझेदार कहलाता है वो।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 50,
क्वेश्चन नंबर
50 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि साझेदारी कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 51, दोहरी लेखा प्रणाली की अवधारणा विकसित की गई थी किसके द्वारा? तो दोस्तों एक प्रसिद्ध प्रणाली है डबल एंट्री सिस्टम, इसको डेवलप करने वाले जो व्यक्ति थे उनका नाम था फ्रा लुका फैसियोली, ऑप्शन नंबर ए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 52, बुक कीपिंग मुख्य रूप से संबंधित मानी जाती है किससे?
सही उत्तर है।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि व्यवसाय संचालन से संबंधित वित्तीय और डेटा
रिकॉर्ड करने से संबंधित मानी जाती है।
Next question number 53, which of the following is an intangible assets, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सी अमूर्त संपत्ति है?
53 का सही उत्तर है
ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जो आपके पास पेटेंट है, पेटेंट से ये आपके पास एक प्रकार की अमूर्त संपत्ति मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 54,
इनमें से कौन सा आहरण है? 54 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, मतलब कि which of following is a drawing. इनमें से आपके पास ड्राइंग कौन सा है? तो पैसा निकाले गए तथा व्यक्तिगत उपयोग के लिए आपके पास जो राशि यूज की गई उसकी कार खरीदी गई, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 55, सभी आकस्मिक देनदारियों को तुलन पत्र में किसके अनुसार फुटनोट के रूप में दिखाया जाना चाहिए? इसका सही उत्तर सी, यानी कि पूर्ण प्रकटीकरण अवधारणा के अंतर्गत दिखाना चाहिए इसको।
उत्तर है ऑप्शन नंबर
Next question number 56, which of the following is not
a source of document. निम्नलिखित में से कौन सा दस्तावेज का स्रोत नहीं है? तो दस्तावेज का जो मुख्य स्रोत नहीं है वह है आपका खाता यानी कि account.
Next question number 57, numerical question है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि छः हज़ार रुपये।
सिक्स थाउजेंड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 58, व्यापार तथा उद्योग पर लगाए गए प्रतिबंधों तथा नियंत्रण में ढील देने का क्या अर्थ है? यानी किसी व्यापार या उद्योग पर जो प्रतिबंध और नियंत्रण लगा, लगाया जाता है उसमें कुछ एक छूट देना, कुछ एक ढील देना, वो क्या कहलाता है? तो उसे मुख्यतः आपके जाना जाता है उदारीकरण के नाम से, यानी कि लिबरलाइजेशन के नाम से जाना जाता है उसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 59, औद्योगिक नीति प्रस्ताव सर्वप्रथम पारित किया गया था। 59 का right answer option number C 1956 में, जबकि सबसे पहले औद्योगिक नीति अपनाई गई थी 1948 में और दूसरी औद्योगिक नीति को अपनाया गया था आपके 1976 में। इस हिसाब से इस क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी है, यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 60, वैश्वीकरण वह शब्द है जिसका उपयोग प्रतिबंध हटाने की प्रक्रिया का वर्णन करने के लिए किया जाता है। 60 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वैश्वीकरण एक ऐसा शब्द माना जाता है जिसका उपयोग प्रतिबंध हटाने की, ठीक है, जिस प्रक्रिया के लिए किया जाता है वह आपके पास विदेशी व्यापार भी है और आपके पास निवेश भी है, इन दोनों के लिए इसका प्रयोग किया जाता है वैश्वीकरण का, ठीक, यानी ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है 60 का।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 61,
एक प्रसिद्ध पुस्तक है, देख लो क्या नाम है इसका, एज ऑफ डिसकंटिन्यूटी, ठीक है। इस पुस्तक को लिखा गया था उन्नीस सौ उनहत्तर में। इस पुस्तक को लिखने वाले व्यक्ति कौन थे? तो दोस्तों इस पुस्तक को लिखने वाले जो व्यक्ति थे उनका नाम था Peter F Drucker. Option C सही उत्तर है 61 का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 62,
Which one is not the main objective of fiscal policy in India? Bharat में कौन सी राजकोषीय नीति का मुख्य उद्देश्य नहीं है? 62 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, यानी किसी अर्थव्यवस्था में तरलता को बढ़ाना राजकोषीय
नीति का मुख्य उद्देश्य नहीं माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 63, किसी कंपनी की किसी भी सामान्य बैठक की कार्यवाही के कार्यवृत्त वाली पुस्तक को रखा जाना चाहिए किसमें?
63 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, पंजीकृत कार्यालय में, यानी कि जो आपके पास जो रजिस्टर्ड ऑफिस है उसमें आपको रख लो उसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 64,
64 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ऑपरेशनल क्रेडिटर, परिचालन लेनदार इसका सही उत्तर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 65, 65 का सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 5 सदस्य। क्वेश्चन क्या पूछा गया देख लो, जब तक लेखों के लिए बड़ी संख्या में सदस्यों की आवश्यकता नहीं होती तो एक उत्पाद कंपनी की एक सामान्य बैठक का कोरम कितना होगा? तो इसमें कोरम माना जाता है 5 सदस्य, ठीक है।
अब बात किया क्वेश्चन नंबर 66 की, अतिरिक्त निदेशक नियुक्त करने की शक्ति का प्रयोग किया जा सकता है।
The power of appointing additional director can be exercised by the. 66 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बोर्ड की बैठक के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 67, 67 का सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि
संक्षिप्त prospectus. Next question number 68, निदेशक द्वारा निदेशक उत्तरदायित्व वक्तव्य में वार्षिक खाते तैयार किए जाते हैं। Director prepares the director responsibilities statement on an. 68 का सही उत्तर है option number B, going concern आधार पर इसको वार्षिक खाता तैयार किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 69, 69 का सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सामान्य हित के लिए व्यक्ति हित की अवधारणा, इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 70,
एक प्रसिद्ध विद्वान है मास्लो, उनके अनुसार एक व्यक्ति जो स्नेह, अपनापन, स्वीकृति, मित्रता की तलाश में है, वह किस आवश्यकता के स्तर पर है? तो दोस्तों वह जिस स्तर पर है वह है आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सामाजिक ज़रूरतें। ठीक है, यदि किसी व्यक्ति को स्नेह, अपनापन, स्वीकृति, मित्रता की तलाश है, उसको ढूंढ रहा है, वह आपके पास सामाजिक जरूरत चाहता है आपके पास। ठीक है,
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 71, हेनरी फेयोल को जाना जाता है डैश के नाम से, डैश के रूप में भी आपको जाना जाता है। 71 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि इसको मुख्यतः जाना जाता है father of general management. Next question number 72,
प्रबंधन के किस कार्य में संगठन संरचना में पदों को भरना तथा भरा रखना शामिल किया जाता है?
क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, सॉरी, 72 का सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि स्टाफिंग। ठीक है, आपके पास स्टाफिंग कहलाता है। ठीक है, किसी पद को भरना आपके पास स्टाफिंग कहलाता है। ठीक है, स्टाफ से स्टाफिंग बना है। क्वेश्चन नंबर
73, निम्नलिखित में से कौन सा विभिन्न स्तरों पर व्यक्तियों के बीच सूचना के प्रवाह को संदर्भित करता है जिनका प्रत्यक्ष रिपोर्टिंग से कोई संबंध नहीं है?
तो ये है आपके पास ऑप्शन नंबर बी, यानी कि विभिन्न संचार। डायगोनल जो आपके पास कम्युनिकेशन है
इसका संबंध नहीं है इससे। ठीक है,
next question number 74, which mean is most affected by extreme values? कौन सा माध्य अत्यधिक मूल्यों से सबसे अधिक प्रभावित होता है? तो ये प्रभावित होता है आपका अंकगणितीय माध्य, यानी कि अर्थमेटिक मीन्स। ठीक है, next question number 75, which of the following is a measure of central value? निम्नलिखित में से कौन सा केंद्रीय मान का माप है? तो केंद्रीय जो मान है उसका माप माना जाता है आपका जो माध्य का यानी कि मीडियन है, ठीक है, उसको माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 76, समय श्रृंखला में चक्रीय परिवर्तन किसके कारण होते हैं? Cyclic variation in a time series are
caused by dash. 76 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इसमें से आपका कोई उत्तर सही नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 77, माध्ययों के बारे में विचलनों के वर्गों के योग का औसत क्या कहलाता है?
The average of sum of squares of deviations about mean is called dash. 77 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ये कहलाता है आपके पास मानक विचलन, यानी कि स्टैंडर्ड डेविएशन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 78, चित्रलेख क्या कहलाते हैं? पिक्टोरिज्म क्या कहलाते हैं आपके पास? जो आपके पास पिक्टोग्राम्स है वो आपके पास कहलाते हैं क्या? अत्यंत कम सही, मतलब कि लीस्ट एक्यूरेट, ठीक है, यानी कि बहुत कम ही सही होते हैं, ठीक है। क्या चीज? Pictograms. Next question number 79, विक्षेपण का कौन सा माप विश्वसनीयता के उच्चतम स्तर को सुनिश्चित करता है? Which measure of dispersions ensure highest degree of reliability. 79 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मानक विचलन आपका सही उत्तर है 79 का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 80, न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, रीजनिंग किस को मान सकते हैं इस चीज़ को, ठीक है। 11 7 6 9 12 15 19, ठीक है, dash it's the median of a values. जो आपके पास वैल्यू दी गई है वो मानों की माध्य का क्या है, इन मानों के आपके पास क्या निकालनी है, मीडियन यानी कि माध्य का को निकालना है। इस क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ग्यारह, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 81, फिशर का आदर्श सूत्र किसको संतुष्ट नहीं करता है? दोस्तों आपका जो फिशर है उसका जो आदर्श सूत्र है, आइडियल फॉर्मूला है,
वो जिसे संतुष्ट नहीं करता है वह आपका चक्रीय परीक्षण यानी कि सर्कुलर टेस्ट है, इसको आपके पास संतुष्ट नहीं करता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 82, financial management is a part of, वित्तीय प्रबंधन एक भाग है किसका? तो भाग माना जाता है आपके पास बिजनेस मैनेजमेंट का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 83, पूंजी संरचना को कौन सा कारक निर्धारित करता है? Which factor determines capital structure. तो पूंजी संरचना को जो कारक निर्धारित करता है वह है आपका जोखिम, पूंजी की लागत, इक्विटी पर व्यापार, यानी कि तीनों आपके सही है। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर है क्वेश्चन नंबर थर्ट एट्टी थ्री का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 84, मूल्य ह्रास निधि की लागत की गणना किस रूप में की जाती है? इसका सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि लॉन्ग टर्म लोन कैपिटल, ठीक है, दीर्घकालिक जो ऋण पूंजी है, ठीक है, तो ये आपके पास मूल्य ह्रास निधि लागत की गणना करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 85, किसी फर्म में वित्तीय प्रबंधन का केंद्र बिंदु कौन सा होता है? 85 का सही उत्तर है option number A. Next question number 86, 86 का सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लेन देन का उद्देश्य इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 87, किसी फर्म की परिचालन लीवरेज डिग्री यानी कि डॉल मुख्य रूप से निर्भर करती है उसकी डैश पर। 87 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, ये मुख्यतः आपके निर्भर करता है किसके, बिक्री परिवर्तनशीलता पर, ठीक है, यानी कि आपके पास जो सेल्स वेरिएबिलिटी है उस पर डिपेंड करता है आपके पास डॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 88, अतिक्षमता, अधिक प्रतिस्पर्धा तथा कमजोर प्रतिस्पर्धियों के अंतिम उन्मूलन की पीएलसी विशेषताओं के चरण को डैश भी कहा जाता है। इसे मुख्यतः कहा जाता है आपका ह्रास चरण यानी कि डिक्लाइन स्टेज, ठीक है। Next question number 89, which of the following is not a type of decision usually made during the product development stage. निम्नलिखित में से किस प्रकार का जो निर्णय है आमतौर पर उत्पाद विकास चरण के दौरान नहीं लिया जाता है? तो वह निर्णय है आपका ब्रांडिंग, ठीक है, सॉरी ब्रांडिंग है, ब्रांडिंग आपके पास नहीं लिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 90, एक या दो क्षेत्रों से शुरुआत करना या फिर वितरण क्षेत्र में नए क्षेत्र को जोड़ना क्या कहलाता है? क्वेश्चन पूछा गया कि starting with one और two areas and then adding new regions to the distribution area is called dash. 90 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कहलाता है आपका rolling launch. Next question number 91, 91 का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मार्केट निवेश आपके पास कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 92, उत्पाद का मूल्य निर्धारण जिसका एक मुख्य उत्पाद के साथ उपयोग किया जाना चाहिए, कैसा मूल्य निर्धारण कहलाता है? ये एक मुख्य आपके कहलाता है बंधुआ, ठीक है, बंधुआ मूल्य निर्धारण कहलाता है, ठीक, जिसे इंग्लिश में कहते हैं आपके पास captive. Next question number 93, a buying process starts when the buyer recognise a, खरीदारी प्रक्रिया तब शुरू होती है जब खरीदार पहचानता है किसको, तो ये जब ये पहचानता है समस्या या उसकी आवश्यकताओं को, ठीक है, तब जाके खरीदारी प्रक्रिया को शुरू किया जाता है खरीदार के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 94, a basic role of promotion is, प्रचार की मूल भूमिका क्या है? दोस्तों प्रचार की मूल भूमिका आपके पास जो रहती हुई है कम्युनिकेशन, ठीक है, यानी कि संचार। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 95, 95 का सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वित्तीय प्रणाली, वित्तीय प्रणाली, ठीक। Next question number 96, which of the following is not a regulatory institution in Indian financial system, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय वित्तीय प्रणाली में नियामक संस्थान नहीं है? ऐसी कौन सी इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम नहीं है जो आपके पास नियामक संस्थान नहीं है, यानी कि आपके पास रेगुलेटरी इंस्टीट्यूशन नहीं है। तो इसका ऑप्शन है आपके पास सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आपके पास जो सिविल है इसका सही उत्तर नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 97, गैर बैंकिंग संस्थान किसके तहत पंजीकृत होते हैं? Non banking financial institution are registered under. 97 का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कंपनी अधिनियम के द्वारा इसको पंजीकृत किया जाता है गैर बैंकिंग संस्थान को।
क्वेश्चन नंबर 98, आईआईबी का क्या अर्थ है? दोस्तों आईआईबी का जो फुल फॉर्म है आपके पास वह है इंश्योरेंस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, यानी ऑप्शन नंबर सी नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 99, भारत में मर्चेंट बैंकों की शुरुआत कब हुई थी?
सही उत्तर है। दोस्तों भारत में मर्चेंट बैंकों की शुरुआत की गई थी 1972 में। लास्ट प्रश्न है, विवरण पुस्तिका जारी नहीं की जाती। दोस्तों आपके पास जो विवरण पुस्तिका है उसको मुख्यतः जारी नहीं किया जाता है किसके द्वारा? प्राइवेट प्लेसमेंट में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होता है। दोस्तों ये थे आपके पास कुल मिलाकर 100 प्रश्न, ठीक है। तो इसके अलावा कुछ आपकी क्वेरी रहती है कि कुछ पूछना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। धन्यवाद।